आज हम चप्टर 19 का लास्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो है इलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप पर जाने से पहले मैं आपको इमेजिंग की फोटोग्रफी की कुछ बेसिक समझाना चाहता हूँ के लेट से वी हैव एन इमेज अब इसमें एक इमेज है लो रेजोलुशन अब यहाँ देख सकते हैं कि एक जो इमेज है कि बेसिकली चोटे चोटे ब्लॉक से यह चोटे चोटे पॉइंट से यह स्पॉर् से बहुत कम डॉट से यह पिक्सल से मिलकर बना है तो यह बिलकुल बलर है मतलब we are not recognizing what actually this picture is लेकिन दूसरी तरफ सेम यही इमेज जब बहुत ज़ादा पिक्सल्स से बनाया जाएगा तो इसकी जो clarity है यह इसकी जो detail है वो हम और बहतर तरीके से जान सकते है so it means जितना ज़ादा हम image को resolve कर सकते हैं resolve means जितने ज़ादा pixels से उसको यह जितने shorter level पर जाकर हम pixels create कर सकते हैं हम image को उतना ज़ादा उसकी details जो है वो जान सकते है digital photography का दोर आगया है मतलब आप बहुत ज़ादा high resolution images जो है वो create कर सकते हैं तो देखें अगर अब इसी image को मैं और ज़ादा detail इसकी देखना चाहता हूं मतलब इसको और ज़ादा zoom करता हूं तो let's say कि हम इसको zoom करते चले जाएं अभी तक तो detail वाज़े हैं अभी कुछ बेतर है लेकिन इसको जैसे ही हम और zoom करते जाएंगे ये जो pixels हैं ये हमारी नजर में और ज़्यदा disturb होते जाएंगे मतलब मजीद इसे zoom किया जाए तो देखें अब चुँकि हम पहले से image को देख चुके हैं कि ये एक eye है लेकिन अगर आपको directly image दिखाया जाएगा तो शायद ये recognize करना असान नहीं होगा अब इस image की मजीद clear details देखने के लिए हमें और अच्छा result image चाहिए है तो ये जो resolution है ये कैसे attain की जाती है आम जो compound microscope है उन compound microscope से हम जो images obtain करते हैं वो simply कुछ micrometers तक resolve होते हैं तो electron microscope है उसका advantage ये है कि वो हमें atomic scale तक ये molecular scale तक जो है वो बहुत अच्छे detailed images दे सकती है बात आगे बढ़ाते हैं इन दो शीशियों से अब इसमें एक में नमक है और एक में मिर्च है मतब अब ये जो images आप देख रहे हैं यहाँ पर ये normal visible light से लियोए images हैं लेकिर अगर हमने इन दोनों के एक एक grain को देखना हो तो फिर हमें visible light काम नहीं देगी फिर हमें electron microscope की ज़रुत पड़ेगी तो next motivation मैं आपको यही दिखाऊंगा कि कितने detailed images जो हैं वो हम electron microscope से अब तक observe कर चुके हैं उनके list तो बहुत दंबी है लेकिन उनमें से कुछ images है जैसे यह एक zoom image है यह result image है salt and paper अभी जो आपने नमक और मिर्च देखा है सेम इसी तरह यह image है एक hydrothermal warm का जिसे 525 गुना magnify किया गया है जूम किया गया है अब यह जूम होकर भी इतना clear नजर आ रहा है तो it means कि electron microscope ने इसको यूं कहले कि बेतहाशा pixels में जो है वो create किया होगा यह larva है एक fly का एक मक्ही का और देखें मतलब कैसे जैसे बकाईदा उसकी शकल जो है वो नजर आ रही सुई धागा कितने detailed scale पर जाकर इसको देखा गया है cat fly है मतलब अल्ला ताला ने जो है वो microscopic scale पर भी जाके क्या नक्षो निगारी की हुई है कायनात में यह sugar crystals हैं जिनको यह आम घरों में उरने वाली मक्ही बजाहिर कितनी बुरी सी लगती है पर electron microscope से कितनी personality नजर आ रही यह tooth brush के जो fibers होते हैं उन्हें 60 times zoom किया गया है इसी तरह dust है इसे millions of times zoom करके इसे fake colors दिये गए हैं याद रखें electron microscope से हम सिरफ black and white images जो हैं वो gray scale images हासल कर सकते हैं क्योंकि उ light है वो इसी तरह परसी विजिबल light परसीव नहीं होती यह eyelash है आँक के उपर जो बाल होते हैं यह उनकी एक image है और fake colors इसको भी दिये गए हैं यह आपकी shirt का जो fiber है उसको zoom किया गया है इसी तरह यह pollen grains है आई of a fruit fly है आँक के उपर भी देश के देखें कितने चोटे चोट सुई जैसे sports है और electron microscope से visible है जबके हम आम तोर पे इसको देखने की कोशिश करें तो शायद कभी नहीं देख पाए yellow mite है इसी तरह bad bug है same इसी तरह algae इसका एक छोटा सा particle कितने जबर्दस geometrical shape है यह में electron microscope से पता चला so this is all because of electron microscope now we will learn कि how an electron microscope works यह actual picture है electron microscope की electron microscope के इतने detail image देने की वज़ा यह है कि electron microscope जो है वो wavelength यूज करता है जो thousand times shorter है visible light से और इसमें हम wave nature of electrons को यूज करते हैं यानि electrons को हम बहुत high voltages से अगर accelerate करें तो electrons बहुत shorter wavelength हमें provide कर सकते हैं तो इसकी जो block diagram है जो आपकी book में बनी है उसी को मैं लेकर चलूँगा और आगे explain करूँगा तो देखें यह block diagram है जिसमें electron source है magnetic condensers है specimen रखने की जगा यह नहीं magnetic objective है first image कहां बनता है secondary image कहां बनता है तो step by step चीज़ों को देखते है number one electron source है कि electrons जो है उन्हें accelerate किया जा सकता है from 30 kilovolts to several megavolts और यह वो equation है जिसकी base पे electron की जो voltage और wavelength का relation बनता है lambda is equal to h over 2mEV greater the voltage shorter will be the wavelength कितनी shorter wavelength रखनी है यह depend करता है कि आपको किस type का specimen जो है उसे observe करना है number two magnetic condensers देखें हम visible light को अगर आपने refract करना है deviate करना actual path से तो आप lenses यूज़ करने है electrons चूँके light नहीं है particles हैं और charge particles हैं तो electrons को deviate करने के लिए हम magnetic fields चूँके अब chapter 14 में पढ़ चुके हैं कि electrons जो हैं उनके path को deviate किया जा सकता है magnetic field की वज़ा से magnetic field को हम use करते हैं electron beam को focus करने के लिए कहां focus करने के लिए जहां हमने object place किया है ताकि तमाम electrons उस object के साथ जाके interact करें magnetic objective, object is placed here तो यहां पर जो object place किया जाता है वो एक बे जान object है क्योंकि हम electron microscope में vacuum condition use करते हैं तो non living organism can exist inside the electron microscope और इसके specimen की preparation भी एक बहुत detailed topic है Electrons scatter from the thicker part of the specimen so that there is a special difference in the density that corresponds to the feature of specimen आगे एक वीडियो में मैं यह भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो electrons हैं वो किसी भी surface से scatter होते हैं और उसकी details जो है आगे project करते हैं so यहां से electrons जो scatter होंगे उन scattered electrons का पहला image बनेगा intermediate projector पर और वो real or inverted image होगा 0.5 to 1 nanometer resolution is possible with a 50 kilovolt electron microscope अब देखें वही मैंने शुरू में बात की थी resolution की यानि 0.5 to 1 nanometer scale तक, nanometer scale तक हम बहुत fine detail image की हासिल कर सकते हैं just by using 50 kilovolt electron microscope final image is presented on either the fluorescent screen और इसको electron micrograph भी, micrograph का नाम भी दिया जाता है तो यह एक पूरा procedure है जिसके तहित एक पूरा image है वो detailed बनता है इसी को आगे फर्दर हम देखते हैं एक simple video में कि how does an electron microscope works यहां पर एक electron beam है जो differently magnetic condensers की मदद से इस particle पर project की जा रही है और यह electrons हैं जो इसके different thickness वाले parts से scatter हो रहे हैं यह scattered electrons जो हैं इनकी intensity को हम study करके इनकी intensity को distribution graph बनाकर यह हमारे पास एक electron image बनता है अब देखें वो actual color तो नहीं appear हो रहा अब जितना fine detailed image होगा हम उतना उसको zoom करके देख सकते हैं 300 time magnification जो है वो इसकी exist कर रही है और जादा हम shorter wavelength यूज करेंगे तो हम इसे और भी जादा zoom करने की capacity में आ जाएंगे तो types of electron microscope बहुत सी electron microscope अब market में exist करती हैं transmission electron microscope है scanning electron microscope है reflection है low voltage है तो इनको abbreviation में यूज किया जाता है TEM, SEM, REM, L, WEM जो है वो इस तरह microscope यूज होती है यहां पर मैं एक simple table में प्लेस किया है जहां पर आप simple compound microscope या light microscope का comparison पढ़ सकते हैं with electron microscope तो यह वेरी बहुत easy सा एक comparison है आप इस image का screen shot ले सकते हैं और इसको detail से पढ़ सकते हैं कि क्या difference है electron microscope में और visible compound microscope में तो यह था आज का topic electron microscope अगले topic में जल्द हाजर होंगे अपना ख्याल रखिएगा अला हापस कर दो